मसाले दार लाजवाब कटहल की सबजी यानि जैक फ्रूट करी सो लेट्स केट स्टार्ट तो सबसे पहले हम लेंगे कटहल फिर हम लेंगे प्याज फिर हम लेंगे अद्रक लेसन फिर हम लेंगे हरी मिर्च तेल साबुत गरम मसाले धनिया पाउडर नमक लाल मिर्च हल्दी गरम मसाला टमाटर हम डाल भी सकते और नहीं भी डाल सकते ये आपकी मर्जी है तो सबसे पहले हम लेंगे कडाई और उसमें डालेंगे पानी फिर हम इसमें डालेंगे अपने कटे हुए कटहल और इसको एक उबाल देंगे फिर हम लेंगे ग्राइंडर और इसमें डालेंगे प्याज लेसन अदरक हरी मिल्च और इसको ग्राइंड कर देंगे यह कुछ ऐसा दुखेगा अब इसमें एक उबाला आ गया है तो हम इसको बंद कर देंगे फिर हम लेंगे कडाई और उसमें डालेंगे तेल और उसमें हम डालेंगे अपने उबाले हुए कटहल फिर हम इसको करेंगे अच्छे से फ्राइ जब तक हमारा कटहल फ्राइ हो रहा है तब तक हम लेंगे अपना कूकर और उसमें डालेंगे तेल और इसको अच्छे से गरम होने देंगे फिर हम इसमें डालेंगे साबुत मसाले और इसको भूनेंगे फिर हम इसमें डालेंगे ग्राइंट के हुए मसाला और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे फिर हम इसमें डालेंगे अपने मसाले जैसे हल्दी लाल मिर्च तनिया पाउडर नमक गरम मसाला और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे बिल्कुल दीरे दीरे इसका कलर चेंज होने लगेगा और हमारा मसाला तेल छोड़ने लगता है और अब हम देख सकते हमारे मसाले का कलर भी चेंज हो गया और साइट साइट में तेल भी आ चुका है तो अब हमारा मसाला बिल्कुल अच्छे से पक चुका है मसाला पक चुका है तो अब इसमें हम डालेंगे अपने फ्राइट कटहल जो हमने फ्राइट किये थे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे पूरे मसाले और कटहल को एक दूसरे के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है तो इसमें डालेंगे हलका सा बिल्कुल हलका सा पानी फिर हम अपने कूकर को बंद कर देंगे और तीन सीदियों तक का वेट करेंगे तो अब हम अपना कूकर खोलेंगे और हमारा मसाले दार कटहल तयार है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब हमारा स्वादिश्ट मसाले दार कटहल तयार यह बड़ा ही टेस्टी बनता है आप इसको जरूर ट्राय करना और शेयर करना अपने घर में इसको हम किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं चाहे वो रोटी हो चावल हो यह बड़ा ही टेस्टी बनता है ऑच वाई अबड़ा है अबड़ा करते हैं शेयर व्लाव में खॉप्ला अबाट यह बड़ा टेस्टी बस तबैड्या रचानल यह बड़ा है